रक्षा बंधिन की कता एक बार मालक्ष्मी ने राजबली को राखी बांद कर उनसे भगवान विश्नू को मागा था एक कहानी इस सरह की है कि एक बार राजबली ने यग का आयोजन किया तब उनकी परिक्षा लेने के लिए भगवान विश्णू वामन अफ्तार लेकर वहां आए और दानवीर राजा बली से तीन पक भूमी मांग ली बली ने हां कह दिया तो वामन अफ्तार ने दो पक में ही सारी धर्दी और अकाश नाप लिया राजा बली समझ गए कि भगवान विश्णू स्वयम उनकी परिक्षा ले रहे है तीसरा पक रखने के लिए उन्होंने भगवान के सामने अपना सिर आगे कर दिया फिर उन्होंने भगवान से याचना की कि अब तो मेरा सब कुछ चला ही गया है प्रभू आप मेरी विंती सुईकारें और मेरे साथ पाताल में चल कर रहें भगवान को भगवान को भी भक्त की बात माननी पड़ी और विश्णू जी पैकुंड छोड़कर पाताल चले गए जब देवी लक्ष्मी को या पता चला तो वह गरीब महिला का रूप धारन करकर बली के पास पहुँची और राजा बली को राखी बांदी बली ने कहा कि मेरे पास तो आपको देने के लिए कुछ भी नहीं है इस पर देवी लक्ष्मी अपने रूप में आ गई और बोली कि आपके पास तो साकशाथ श्री हरी हैं और मुझे वहीं जाएए इस पर बली ने भगवान विश्णू से माता लक्ष्मी के साथ जाने की विंती की तब जाते वक्ष्मी भगवान विश्णू ने राजवली को वर्दान दिया कि वह हर साल चार महीने पातार मही निवास करेंगे यह चार महीने चतर मास के रूप में जाने जाते हैं वीडियो पसंदाएं तो वीडियो को लाइक, शेर और चानल को सब्स्राइब करना ना भूलें धन्यवाद